हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग आर्किमिडीज के सिद्धांत के बारे में बिल्कुल बेसिक से सीखने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग आर्किमिडीज के सिद्धांत के बेसिक से बेसिक कॉन्सेप्ट को समझने वाले हैं। साथ ही साथ लोहे की कील पानी में डूब जाती है जबकि लोहे का बना हुआ जहाज पानी पर तैरता रहता है, इस कॉन्सेप्ट को भी हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं कि ऐसा कैसे होता है। तो अगर आप पूरा वीडियो देख लेते हैं तो निश्चित रूप से आपको आर्किमिडीज का सिद्धांत बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो आइए आर्किमिडीज के सिद्धांत को समझते हैं। आर्किमिडीज साहब एक बार पानी की टंकी में स्नान कर रहे थे। पानी की टंकी में स्नान करते हुए उन्हें अपने भार में कुछ कमी महसूस हुई। जब उन्हें अपने भार में कुछ कमी महसूस हुई तो उन्होंने इस बात का पता करने का प्रयास किया कि यह कमी हमें क्यों महसूस हो रहा है। ठीक है, तो उन्होंने इस कमी को महसूस जो किया, उस कमी को महसूस क्यों हुआ, ऐसा क्यों हो रहा है, भार में कमी क्यों हो रही है, इस बात के लिए उन्होंने एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया और वही सिद्धांत जो है आर्किमिडीज के सिद्धांत के नाम से जाना गया। तो अब उन्होंने जब उन्हें यह कमी महसूस हुई तो उन्होंने अपने प्रयोग में क्या किया, उन्होंने एक बर्तन लिया। ठीक है, एक बर्तन लिया कुछ इस टाइप से, कोई भी बर्तन आप घरेलू मान सकते हैं, और उसमें पूरा लबालब पानी भर दिया। उसमें क्या किया, पूरा लबालब पानी भर दिया, जैसा कि फिगर में हम दिखा रहे हैं। यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि यह बर्तन पूरा पानी से भरा हुआ है। अब उसके बाद उन्होंने क्या किया कि एक लकड़ी का टुकड़ा लिया। लकड़ी का टुकड़ा मान लीजिए पाँच के जी का है। ठीक है, इमेजिन करना है कि वह लकड़ी का टुकड़ा क्या है, पाँच के जी का है। अब लकड़ी के टुकड़े को, ठीक है, इस लकड़ी के टुकड़े को उन्होंने क्या किया, इस बर्तन में डाला गया। इस बर्तन में लकड़ी के टुकड़े को डाला गया। जब यहाँ से उसको लकड़ी के टुकड़े को यहाँ पे डाला गया तो उन्होंने देखा कि लकड़ी का टुकड़ा जब पानी में आ रहा है तो उसके भार में कुछ कमी महसूस हो रही है। यानी लकड़ी का टुकड़ा यहाँ पे आने के बाद लगभग तीन के जी का हो जाता है। ऐसा एक्चुअल में नहीं हो रहा है, यह महसूस हो रहा है कि यहाँ पे आने के बाद उनका जो, उसका जो भार है लकड़ी के टुकड़े का वह तीन के जी हो गया। ठीक है, अब उस उन्होंने क्या किया, जब ऐसा हुआ तो देखिए, जब यह पूरा टब या यह बर्तन पानी से भरा हुआ था तो जब लकड़ी का टुकड़ा इसमें डाला गया तो इसमें से पानी गिरेगा। अब पानी जो गिरा यहाँ से, यहाँ से पानी जो गिरा, पानी जो गिरा उसको एक बर्तन में उन्होंने इकट्ठा कर लिया। इस बर्तन में इकट्ठा कर लिया, दोनों साइड से पानी गिरा, उसको बर्तन में इकट्ठा कर लिया। अब जब बर्तन में इकट्ठा करने के बाद दोनों को मिलाया उन्होंने, दोनों साइड जो पानी गिरा उसको मिलाया, तो उन्होंने देखा कि पानी का जो वेट है वह दो के जी है। कितना है पानी का वेट? दो के जी है। यानी पानी का वेट उतना ही हुआ जितना इस लकड़ी के टुकड़े के भार में कमी हुई। जैसे लकड़ी का टुकड़ा पहले पाँच के जी का था, जब वह अंदर गया तो उसका भार जो है तीन के जी महसूस हुआ, यानी दो के जी की कमी हुई। और जब दो के जी की कमी हुई तो उन्होंने क्या किया कि जो पानी था उसको इकट्ठा किया और देखा कि लकड़ी के टुकड़े का जो भार में कमी हुई वह और पानी का भार दोनों आपस में क्या है, बराबर है।
दोनों आपस में क्या हो गया, बराबर हो गया। यानी लकड़ी के टुकड़े के भार में कमी और जो पानी, जो यहाँ से पानी बाहर निकला है वह दोनों आपस में क्या हो गया, बराबर हुआ। उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो उन्हें लगा कि यह हो सकता है कि तुक्का लग गया हो। तो उन्होंने फिर से प्रयोग किया। अब फिर से प्रयोग में उन्होंने क्या किया कि उन्होंने क्या किया कि पुनः बर्तन लिया, बर्तन को पानी से लबालब भर दिया, पूरा पूरा पानी से भर दिया इसको, ठीक है। पानी से भरने के बाद अब उन्होंने जो लकड़ी का टुकड़ा लिया वह दस केजी का ले लिया। कितने केजी का? दस केजी का। अब दस केजी का जब टुकड़ा इसमें डाला गया, ठीक है, यहाँ पे जब दस केजी का टुकड़ा डाला गया तो उन्होंने देखा कि अब यह पानी में आने के बाद लगभग छः केजी का ही रह जा रहा है। यानी इसमें कितने की कमी हो गई, चार केजी की कमी हो गई। यानी इसमें से जो पानी था वह चार केजी क्या हो गया, बाहर गिर गया। चार केजी बाहर गिर गया, चार केजी पानी क्या हो गया, बाहर गिर गया, ठीक है। अब यहाँ पे भी उन्होंने देखा कि इसके लकड़ी के टुकड़े के भार में जो कमी हुई उसी के बराबर जो है पानी क्या हो गया, बाहर गिर गया, ठीक है। लकड़ी के भार में जो कमी हुई उसी के बराबर पानी जो है क्या हुआ, बाहर गिर गया। यानी तब उन्होंने, उन्हें यह बात समझ में आई कि यह ऐसे तुक्का नहीं हो रहा है, कहीं ना कहीं यह एक नियम बन रहा है। और उसी के आधार पर उन्होंने आर्किमिडीज का सिद्धांत दिया कि जब कोई वस्तु किसी द्रव में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबाई जाती है तो उसके भार में आभासी कमी महसूस होती है और यह कमी उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है। उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार का मतलब कि जब यह वस्तु इसमें डाली गई तो इस वस्तु द्वारा पानी की कुछ मात्रा को हटाया जा रहा है, यानी पानी यहाँ पे गिर रहा है, विस्थापित हो रहा है। यह भार और इस वस्तु के भार में जो कमी है दोनों आपस में क्या हो गई, दोनों आपस में बराबर हो जाएगी, यानी दोनों फोर के जी है, ठीक है। तो आइए अब आर्किमिडीज के सिद्धांत को यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या था, अब यहाँ पे देखते हैं। जब कोई वस्तु किसी द्रव में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबाई जाती है, आंशिक का मतलब होता है आधा या पूरी तरह या डुबाई जाती है, तो उसके भार में आभासी कमी आ जाती है। आभासी कमी का मतलब कि वह कमी एग्जैक्ट नहीं होती है, हमें भार कम होने का आभास महसूस होता है, हमें ऐसा महसूस होता है कि उस वस्तु में, उस वस्तु के भार में कमी हो रही है, और यह जो कमी होती है उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है, और इससे ही आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। जैसा कि हमने बताया यहाँ पे कि पानी है, अब इसमें पाँच के जी का हमने यहाँ पे लकड़ी का टुकड़ा डाला, डालने के बाद इसमें हमें इसका वेट हमें सपोज तीन के जी महसूस हुआ, यानी दो के जी हमें इसका जो भार था वह दो के जी कम महसूस हुआ। अब इसमें जो पानी, जब इसको तीन के जी इसमें लकड़ी का टुकड़ा डाला गया तो जो दो के जी हमें कमी महसूस हुई तो दो दो के जी पानी इससे क्या हो गया, बाहर हो गया। अब जब इसके भार में जो कमी हुई वह और पानी दोनों को हमने मेजर किया तो दोनों मिलाकर क्या हुआ, दो केजी दोनों आपस में बराबर हुए। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है, यह कमी उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है और इसे आर्कमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आर्कमिडीज के सिद्धांत को आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे कि जब कोई वस्तु किसी द्रव में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबाई जाती है तो उसके भार में आभासी कमी आ जाती है। आभासी मतलब कमी का हमें आभास होता है और यह कमी उस वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होती है और इसे ही हम लोग आर्कमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। अब हम लोग समझेंगे कि कोई वस्तु कब पानी पर तैरती है और कब पानी में डूब जाती है। ठीक है, देखिए यहाँ पे मान लीजिए हम यहाँ पे पानी की टंकी है, एक एग्जाम्पल छोटा सा लेते हैं, पानी की टंकी है। अब इसमें हमें लोहे का कील डालना है। लोहे का कील कुछ ऐसा होता है, ठीक है, ऐसे लोहे का कील जब इसमें डाल रहे हैं तो यह कब डूबेगा? देखिए डूबेगा कब और कब तैरेगा। जब यह पानी में गया, पानी में जाने के बाद यदि इस लोहे के कील द्वारा हटाया गया भार, ठीक है, लोहे के कील द्वारा जब लोहे का कील इसमें पड़ेगा तो यह पानी को इधर उधर क्या करेगा, हटाएगा। तो जब इसके द्वारा हटाया गया भार पानी के भार के बराबर हो जाएगा, यानी लोहे के कील द्वारा हटाया गया भार पानी के भार के बराबर हो जाएगा, यानी लोहे के कील कील और पानी का भार, हटाया गया पानी का भार आपस में जब दोनों बराबर हो जाएगा तब तो वस्तु तैरेगी। और यदि इसके द्वारा हटाया गया भार अगर पानी के भार से कम हो गया तब वह वस्तु क्या हो जाएगी, डूब जाएगी। ठीक है, तो अब यहाँ से एक प्रश्न उठता है कि यहाँ पे देखिए प्रश्न है आपका, लोहे की कील पानी में डूब जाती है जबकि लोहे का जहाज तैरता रहता है, क्यों? लोहे की कील पानी में डूब जाती है जबकि लोहे का जहाज तैरता रहता है, क्यों? तो देखिए इसके पीछे का कारण यह है कि जो लोहे की कील होती है जब वह पानी में जाती है तो उसके द्वारा हटाया गया जो पानी पानी का भार है वह कील के भार से कम होता है। क्या होता है? लोहे के कील द्वारा हटाया गया पानी का जो भार है लोहे के कील के भार से कम होता है, इसलिए कील जो है क्या हो जाती है, डूब जाती है। अब जहाज बड़ा भी होता है लेकिन तैरता क्यों है? तो देखिए जहाज जो होता है एक्चुअल में खोखला होता है, अंदर से, अंदर से क्या होता है, खोखला होता है। और जब वह नदी में या समुद्रों में, महासागरों में जब जहाज तैरता कैसे है, तो जब वह जाता है उसमें तो वह अपने भार के बराबर, ठीक है, जैसे यह जहाज है, सपोज यह जहाज है, ठीक है, तो वह अपने भार के बराबर पानी को, यह पानी है, पानी को टार देता है, अपने भार के बराबर पानी को क्या कर देता है, इधर उधर कर देता है। ठीक है, अब जब अपने भार के बराबर इधर उधर कर देता है तब वह क्या होता है, पानी पर तैरता रहता है। जैसे हम लोग पानी पे कब तैरते हैं, जब हम लोग तैरते हैं तालाबों में, नदियों में, ठीक है ना, नहरों में, तो उसमें क्या होता है, हम लोग अपना हाथ पैर चलाकर, हम लोग हाथ पैर चलाकर पानी को अपने भार से अधिक पानी को इधर उधर टार देते हैं। अपने भार से अधिक पानी को क्या कर देते हैं, इधर उधर इधर उधर टार देते हैं। और जब अपने भार से अधिक पानी को टार देते हैं तो हम पानी पर क्या होते हैं, तैरते रहते हैं। तो वैसे ही जहाज भी होता है। जहाज क्या करता है कि अपने भार के बराबर, या तो भार के बराबर या भार से अधिक पानी को जब वह टार देगा इधर उधर, तब वह पानी पर तैरता रहता है। और यहाँ पे लोहे की कील अपने भार से कम पानी को इधर उधर टार पाती है, इसलिए लोहे की कील क्या हो जाती है, पानी में डूब जाती है। ठीक है, आप एक चीज़ और महसूस किए होंगे कि जब हम पानी में होते हैं तो हमारा भार कम महसूस होता है। उसके पीछे का कारण यह होता है कि नीचे से उत्प्लावन बल कार्य करता है, नीचे से उत्प्लावन बल कार्य करता है। इसीलिए अगर बाहर कोई वस्तु मान लीजिए सौ के जी की है, सौ के जी की है और उसको हम उठाने का प्रयास कर रहे हैं, नहीं उठा पा रहे हैं। किसी व्यक्ति को मान लीजिए कोई व्यक्ति सौ के जी का है, पानी के बाहर है, उसको हम उठाने का प्रयास कर रहे हैं, नहीं उठा पा रहे हैं। लेकिन अगर वही व्यक्ति पानी के अंदर रहेगा तो उसको हम थोड़ा सा भी बल लगाएंगे तो उसको हम आसानी से उठा सकते हैं। तो उठा इसलिए सकते हैं क्योंकि उत्प्लावन बल जो है ऊपर की तरफ क्या करता है, बल लगाता है, जिससे कोई वस्तु अगर पानी के अंदर हम उठाते हैं तो वह ऊपर की तरफ बल लगता है और हमारे कम बल लगाने पर ही वह वस्तु क्या हो जाती है, आसानी से ऊपर उठ जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे इसको लिख लेते हैं कि लोहे की कील पानी में डूब जाती है और जबकि लोहे का जहाज तैरता रहता है, क्यों? इस कॉन्सेप्ट को लिख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अब इसको पढ़ लेते हैं। जहाज द्वारा हटाए गए पानी का वजन उसके वजन के बराबर होता है। किसके वजन के? पानी के वजन के बराबर होता है। जहाज द्वारा हटाए गए पानी का वजन जहाज के वजन के बराबर होता है, उसके वजन मतलब जहाज के वजन के बराबर होता है, इसलिए यह तैरती रहती है। ठीक है, जहाज द्वारा हटाए गए पानी का जो वजन है जहाज के वजन के बराबर होता है, इसलिए यह तैरती रहती है। जबकि लोहे की कील द्वारा हटाए गए पानी का वजन उसके वजन से कम, यानी लोहे के कील की वजन से कम होता है, इसलिए लोहे की कील पानी में क्या हो जाती है, डूब जाती है। यही कारण है। I hope कि इस बात को आप पूरी अच्छी तरह समझ गए होंगे कि आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या होता है और लोहे की कील पानी में कैसे डूबती है और लोहे का जहाज पानी पर तैरता रहता है कैसे। ठीक है, उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। स्टूडेंट्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।